हेलो फ्रेंड्स, टेस्टी ट्रीट्स में आपका स्वागत है। आज मैं एक snacks की रेसिपी बनाने जा रही हूँ, जिसे बच्चे और बड़े बहुत चाव से खाएँगे। इसे बनाने के लिए हमें कुछ सब्जियाँ लेनी है। यहाँ मैंने एक प्याज, आधा शिमला मिर्च और एक गाजर लिया है। इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। सब्जियों को हमें एकदम बारीक काटना है। एक प्लेट में सारी कटी हुई सब्जियों को डाल दें। इसमें एक छोटी चम्मच Chilly flakes, एक चम्मच Origano, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, वन फोर्थ चम्मच नमक, दो से तीन कटी हुई हरी मिर्च। अगर ज़्यादा तीखा नहीं पसंद है तो आप हरी मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें दो बड़े चम्मच टोमेटो केचप डालेंगे। अगर आप टोमेटो सॉस डाल रहे हैं तो Chilly flakes और हरी मिर्च को ना डालें, वरना ये बहुत तीखी हो जाएगी। इन सभी को हमें अच्छी तरह मिला लेना है। इस तरह snacks के लिए स्टफिंग तैयार हो गई। यहाँ मैंने उबला हुआ आलू लिया है। आलू को उबाल कर अच्छी तरह से ठंडा कर लें। अब Potato मैशर या फॉक की सहायता से इसे हमें मैश कर लेना है। इसमें एक भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। मैंने जो आलू डाला है वो छोटे साइज़ का है। अगर आलू आप बड़े साइज़ का यूज़ कर रहे हैं तो उसकी क्वांटिटी बढ़ा दें। सारे आलू अच्छी तरह मैश हो गए हैं। अब इसमें दो चम्मच चावल का आटा, आधा कप Maida, Maida की जगह आप गेहूँ का आटा या कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं। वन फोर्थ चम्मच नमक, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, वन फोर्थ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच कुटा हुआ अदरक लहसुन डालें। इन सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरह मिलाकर एक डो तैयार कर लेना है।
इसमें आप एक चम्मच तेल डालें। बिना पानी डाले ही ये डो तैयार हो जाता है। ये डो हल्का चिपचिपा होता है। जब Maida और आलू अच्छी तरह बंध जाए, तब इसके ऊपर तेल लगा दें और इसे रेस्ट करने के लिए रख देंगे। हमें एक appam Pan लेना है। इसे अच्छी तरह तेल से ग्रीस कर लें। अभी appam Pan को हमें गैस के ऊपर नहीं रखना है। तैयार डो से छोटे छोटे बॉल्स बना लें। बॉल को एक एक कर appam Pan में डालें और उंगली से दबाते हुए इस तरह कटोरी जैसा बना लें। इसे बनाने से पहले हमें हाथों को तेल से ग्रीस कर लेना है, जिससे ये डो हाथों में चिपकेगी नहीं। हाथों में तेल का यूज़ करते हुए सारे अप्पम में हमें कटोरी जैसा बना लेना है। इस तरह जब appam Pan में डो लग जाए, तब तैयार की हुई सब्जी को डाल देंगे। यहाँ आप अपने पसंद की दूसरी सब्जी भी डाल सकते हैं, जैसे स्वीट कॉर्न, बीटरूट या पत्ता गोभी। इस तरह जब सारे डो में सब्जी भर जाए, तब इसके ऊपर Cheese डालेंगे। इसे आप Snacks के रूप में दीजिए या पार्टी स्टार्टर के रूप में दे सकते हैं। सारी सब्जियों के ऊपर अच्छी तरह से Cheese डालना है। इसके ऊपर थोड़ा सा Origano और थोड़ा सा Chilly flakes डालें। तैयार appam Pan को गैस के ऊपर रख दें और इसे ढक दें। गैस का फ्लेम यहाँ लो कर देना है। लो फ्लेम पर इसे करीब पाँच से छः मिनट तक पकाना है। इसे पकाते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। ढक्कन हटाकर देखते हैं।
Snacks बनकर तैयार है। एक बार नीचे से देख लेते हैं। कलर भी नीचे से अच्छा आ गया है। इस स्टेज पर गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और सारे Snacks को बाहर कर लेंगे। इसे आप कटोरी pizza भी कह सकते हैं। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। खाने में तो टेस्टी लगती ही है, देखने में भी अच्छी लगती है। अगर आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। इस तरह यह Snacks बनकर तैयार हो गया। इसके ऊपर फिर से थोड़ा सा Cheese डालें और इसे सर्व करें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।